हेलो फ्रेंड्स, आज एक मैं बहुत ही सुंदर design लेके आई हूँ। इस design को ladies sweater, cardigan, jacket, gents sweater और बच्चों के स्वेटर में डाल सकते हैं। बहुत ही सुंदर design है और इसको बनाना भी बहुत ही आसान है। इसमें 4 के मल्टीपल फंदे प्लस एक फंदा एक्स्ट्रा लेना है हमें। ये फ्रंट साइड है और ये बैक साइड है और ये 4 रो का ही design है। अब इसको स्टार्ट करते हैं। इसमें मैंने 17 फंदे लिए हैं और इसमें एक बेस रो डाल दी है, वो सिर्फ एक बार ही डालनी है। एक एक सीधी सिलाई डाली है और वो बस इसी रो में ही बनेगी, दोबारा इसको हमने नहीं बनाना है। अब हम अपना design स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट रो बैक साइड से ये design स्टार्ट है। पहला फंदा उतार और धागा पीछे लेके जाना है। 3 फंदे हमने सीधे बनाने हैं, 1, 2 और ये 3। धागा आगे करना है, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर धागा पीछे करके 2 बार सिलाई पर से ऐसे घुमा देंगे, फिर 3 फंदे सीधे बनाएंगे, 1, 2 और ये 3। फिर धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर धागा पीछे करके 2 बार सिलाई पे से घुमा देंगे, फिर 3 फंदे सीधे बनाएंगे, 1, 2, 3। फिर धागा आगे करके एक फंदा उल्टा और उल्टा फंदा बनाने के बाद धागा पीछे करके 2 बार सिलाई में से घुमा के फिर 3 फंदे सीधे बनाएंगे, 1, 2, 3। लास्ट का फंदा भी हम सीधा बना लेंगे। ये फर्स्ट रो थी बैक साइड से, अब ये सेकंड रो है फ्रंट साइड से। इसमें पहला फंदा हमने उतार लिया, धागा पीछे ले गए, 3 फंदे सीधे बनाए, सॉरी धागा आगे ही रहने देंगे, 3 फंदे उल्टे बनाए, 1, 2, 3। धागा पीछे ले गए। ये जो घुमाया हुआ फंदा था ये इसको हम खोल देंगे और ये जो हमने उल्टा फंदा बनाया था इसको बाहर निकाल के यूं खींच लेंगे। फिर जो धागा आगे करेंगे और 3 फंदे वापस उल्टे बना देंगे, 1, 2, 3। फिर धागा पीछे करके ये घुमाए हुए को फंदों को खोल देंगे और जो उल्टा फंदा बनाया था इसको हम ऐसे खींच लेंगे और धागा आगे करके फिर 3 फंदे हम उल्टे बनाएंगे, 1, 2, 3। फिर धागा पीछे किया, घुमाए हुए फंदे खोल दिए और उल्टा फंदा इसको खींच लिया और धागा आगे करके 3 फंदे उल्टे और लास्ट का फंदा भी हम उल्टा ही बना लेंगे। सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब थर्ड रो में हमने क्या करना है, पहला फंदा हमने यूं ही उतार लेना है, 3 फंदे सीधे बनाने हैं, 1 2 3। धागा आगे करेंगे, ये जो खोला हुआ फंदा था ये वाला, इसको हम यूं ही उतार लेंगे और धागा पीछे करके 3 फंदे फिर सीधे बुन लेंगे, 1 2 3। धागा आगे किया, ये खोला हुआ फंदा जो इसको सिलाई पर ऐसे उतार लिया, धागा पीछे करके 3 फंदे सीधे बना दिए। फिर धागा आगे करके ये जो ये वाला फंदा है खोला हुआ, इसको इस सिलाई पे डाल के 3 फंदे सीधे बना दिए और चौथा फंदा भी हमने सीधा बना दिया। ये थर्ड रो हो गई। अब फोर्थ रो में हमने क्या करना है, पहला फंदा एज यूजुअल उतार लिया और 3 फंदे हमने सीधे बना दिए, 3 फंदे हमने उल्टे बना दिए, 2 3, धागा पीछे किया, ये जो फंदा है ये जो उतार रहे थे हम, इसको हमने सीधा बुन लेना है। अब फिर धागा आगे करके 3 फंदे उल्टे, 1 2 3, धागा पीछे किया और ये जो फंदा है इसको हमने सीधा बना देना है, बुन लेना है। धागा आगे किया, 3 फंदे उल्टे, 1 2 3, धागा पीछे करके इस फंदे को हमने सीधा बुन लिया और धागा आगे करके 3 फंदे उल्टे, 1 2 3 और लास्ट का फंदा भी हमने उल्टा बना दिया। और ये इस तरह से हमारा design, आएगा। एक बार और एक रो बना लेते हैं हम, फर्स्ट रो, उससे ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। पहला फंदा उतार लिया, 3 फंदे सीधे बना लिए, 1 2 3, धागा आगे किया, एक फंदा ये जो उतार रहे थे फंदा उल्टा जो बुना था उसको हमने उल्टा बुना, धागा पीछे करके 2 बार सिलाई पर से घुमा दिया। फिर 3 फंदे सीधे, 1 2 3, धागा आगे किया, एक फंदा उल्टा बनाया, धागा पीछे करके 2 बार सिलाई पर से घुमा दिया। फिर 3 फंदे हमने सीधे बना दिए, 1 2 3, धागा आगे किया, एक फंदा उल्टा बनाया, धागा पीछे करके दो बार सिलाई पर से घुमा के 3 फंदे सीधे बना दिए।
और लास्ट का फंदा भी हमने सीधा बना दिया। उसके बाद सेकंड थर्ड रो वैसे ही बनानी है। ये फर्स्ट रो बना के दिखा दी, ये इस तरह से आ जाएगा और ये इस तरह से design बनेगा। बहुत ही सुंदर design लगेगा, बहुत ही आसान design है।